अगर आप कोई iOS डिवाइस यूज कर रहे थे एंड आपने Android डिवाइस पे स्विच किया है या आपको एक चीज का इसू तो जरूर ही आया होगा कि iOS के WhatsApp messages को Android में या Android के WhatsApp messages को iOS में सेफली ट्रांसफर कैसे करें तो सबसे पहले तो आपको करना यह है कि डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिल जाएगा सिंप्ली आपको उसे ओपन करना है दिन आप इस पेज पे आ जाएंगे यहां से आप इस टूल को अपने विंडोज और मैक के लिए फ्री में डाउलोड कर सकते हैं इस सब्सक्रिप्शन के अपने फोन के डाटा को रिकवर कर सकते हो फोन को मैनेज एन डाटा ट्रांसफर क सकते हो बेट्विन योर फोन और हैंपूंटर अगर आप अपने फोन का पाशन पैटेन भूल चुकह और फिर भी अपने phone को unlock कर सकते हो या फिर अपने iOS device को repair कर सकते हो या आप अपने एक phone से दूसरे phone में पूरे के पूरे data को transfer कर सकते हो या आप अपने phone का backup create कर सकते हो साथ ही restore भी कर सकते हो या आप permanently delete कर सकते हो अपने phone की data को साथ ही phone में virtual GPS location भी enable कर सकते हो तो इस वीडियो में हम बात करने वाले है WhatsApp Transfer Tool की So WhatsApp Messages को iOS से Android में Transfer करने के लिए सबसे पहले तो आपको WhatsApp Transfer Tool open करना है दिन आपको चार आप्सेंस देखने के मिलेगा Transfer WhatsApp Messages, Backup WhatsApp Messages, Restore WhatsApp Messages to iOS Device Restore WhatsApp Messages to Android Device तो हमें Transfer WhatsApp Messages में जाना है दिन iOS and Android दोनों डिवाइस को थूँ USB अपने PC से कनेक्ट रहे देना है अब आपको इस स्क्रीन पे दोनों फोन कनेक्टेट दिखाई दे तो आपको नीचे में Transfer का बटन दिखाई देगा ब्लू कलर का उस पे आपको क्लिक कर देना है थोड़े टाइम में ये प्रोसेस कंप्रीट होगा आपके सारे Messages iOS से Android डिवाइस में Transfer हो जाएंगे ये टूल तो फ्री है बट अगर आप इसका WhatsApp Transfer Tool का Premium Version 15 दिनों के अंदर बाय करते हो तो आप SENWHATS coupon code को यूज करके 40% का discount पा सकते हो सु आर्टिकल का link and download link वीडियो के description में मिल जाएगा इस वीडियो में इतना ही मैं में में मिलता हूँ अपनी अगली कमाल के वीडियो के साथ तब तक लिए बाबाई